Hello friends, welcome to Priya's kitchen. आज हम बनाएँगे पोटैटोज़ एंड bread rolls, जो कि breakfast में बहुत इजी और सिंपल रेसिपी है। इसको बनाने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो अभी तक आपने मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने छोटे साइज़ के आठ नौ आलू लिए हैं। इनको अच्छे से मैश कर लेना है, जिससे कि इसमें कोई भी गुठली ना रहे। और अब लेंगे एक ऑनियन मीडियम साइज़ का और पाँच से छः हरी मिर्च, जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है। इसको हमको मिक्सचर में ऐड कर देना है। अब हमने इसमें डाल दिए हैं बारीक कटी हुई धनिया पत्ती। यहाँ डाला है हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च, वन फोर टी स्पून गरम मसाला, वन फोर टी स्पून काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून धनिया powder and half teaspoon salt. तो नमक तो आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे कि मसाले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएँ। तो यहाँ देखिए आलू का मिक्सचर तैयार है। तो यहाँ हम ब्रेड ब्रेड लेते हैं और इनको साइड से कट कर देना है। तो यहाँ ब्रेड के कॉर्नर हमने कट कर दिए हैं। इसको मिक्सी का एक जार लेना है, जिसमें कि हमको सारे ब्रेड्स के टुकड़े करके इसको डाल देना है। और यहाँ मैंने दो टेबल स्पून रवा मतलब सूजी भी लिया था, तो उसको भी इसमें मिक्स कर देना है। इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है। अब हम एक नया बाउल लेंगे, जिसमें लेंगे दो टेबल स्पून मैदा। इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, जिससे कि एक अच्छा सा बैटर तैयार हो जाए। तो यहाँ देखिए हमें पानी की थोड़ी और ज़रूरत है, तो हम इसमें पानी और ऐड करेंगे थोड़ा सा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यह हमारा बैटर बनके तैयार है, तो इसको साइड से कर लेंगे। अब हम लेंगे आलू, जिसकी हम रोल्स बना लेंगे। तो यहाँ सारी रोल्स बन गई हैं। इसको 10 मिनट के लिए हम फ्रिज में रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तो देखिए 10 मिनट हो गए हैं और हमारे रोल्स तैयार हैं। तो इनको हमें छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। आप अपने अकॉर्डिंग भी कट कर सकते हैं।
तो यहाँ सारे रोल्स कट हो चुके हैं। अब इनको हमको बैटर में डिप करके और ब्रेड को लगा देना है। अच्छे से इसको कवर कर देना है ब्रेड और रवा से और अब निकाल देना है। इस तरीके से सारे रोल्स हमको डिप करके और ब्रेड में डिप कर देना है अच्छे से। यहाँ सारे रोल्स हमने अच्छे से तैयार कर लिए हैं। इनको भी दस मिनट के लिए हम रेस्ट करने फ्रिज में रख देते हैं। यहाँ गैस पे एक पैन ले लिया है जिसमें कि ऑयल गर्म करने के लिए रख देते हैं। तो हमें डीप फ्राई करने हैं, इसलिए ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत है। यहाँ देखिए हमारी रोल्स रेस्ट कर चुके हैं और इसको डीप फ्राई कर लेते हैं। तो धीरे धीरे हमको इसको ऑयल में छोड़ना है जिससे कि ऑयल की छींटें आपके ऊपर ना आए। अच्छे से एक एक करके इसमें ऑयल में फ्राई करना है। हमने यहाँ रोल्स डाल दिए हैं और ये अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। एक बार हम उनको चेक कर लेंगे, अलट पलट कर देंगे जिससे कि सारे साइड से अच्छे से सिक जाएं। और देखिए यहाँ हमारे रोल्स अच्छे से कुक होने लगे हैं और अब हम इनको निकाल देते हैं। एक एक करके इनको अलग प्लेट में ट्रांसफ़र करते हैं और हमारे bread rolls बनकर तैयार हैं। तो देखिए कितना क्रिस्पी bread rolls बने हैं। इसमें रवा डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि रवा से क्रिस्पीनेस आ जाता है। तो बताइए आपको ये bread rolls कैसे लगे, और अगर अच्छे लगे हों तो please like, share and comment करना ना भूलें। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी नई अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। Thanks for watching guys, bye bye.